दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव होने हैं और दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों ने कमर कस ली है, जिसको लेकर लोक इंसाफ पार्टी ने लुधियाना के हल्का गिल से गगनदीप सिंह को अपना प्रत्याशी बनाया है।
और इस मौके पर इन, News India के संवाददाता ने चुनाव को लेकर उनकी तैयारियों को लेकर बातचीत की। सुनिए क्या कुछ कहा उन्होंने।
जैसे जैसे दो हज़ार बाईस का चुनाव पंजाब में नज़दीक आता जा रहा है, वैसे वैसे रिवायती पार्टियां और इंटरनेशनल नेशनल लेवल की पार्टियां और पंजाब लेवल की पार्टियां अपने कैंडिडेट घोषित कर रहे हैं। बिल्कुल जी, जो एक नई पार्टी, हालांकि पिछली बार इलेक्शन लड़ चुकी है, लोक इंसाफ पार्टी ने लुधियाना का गिल देहाती हल्का पड़ता है, वहां पे अपना कैंडिडेट गगनदीप सिंह सनी कैथ को अनाउंस किया है। एक रैली भी हुई है, हमारे साथ जुड़ चुके हैं, इनसे पूछने की कोशिश करते हैं किन मुद्दों को लेके इनकी पार्टी आम वोटरों के पास जा रही है। सर, बहुत बहुत स्वागत है, किन मुद्दों को लेके आप पार्टी में जा रहे हैं?
देखो, हमेशा पंजाब में अगर कोई बड़े मुद्दे उठाए हैं वो सिर्फ लोक इंसाफ पार्टी ने उठाए हैं। चाहे वो पंजाब के पानी जो दूसरी स्टेट्स को जा रहे हैं उसका मुद्दा हो, चाहे वो किसान आंदोलन का मुद्दा हो, चाहे वो भ्रष्टाचार के खिलाफ कोई लड़ाई हो, उसमें हमेशा आगे होकर लोक इंसाफ पार्टी ने लड़ाई लड़ी है। सरदार सिमरजीत सिंह बैंस ने लड़ाई लड़ी है और हम लड़ते आ रहे हैं। मुद्दे हमेशा हमारे जो होते हैं लोगों से जुड़े होते हैं, दूसरी पार्टियों की तरह नहीं है कि हम बड़े बड़े वादे करेंगे, बड़े बड़े शगुफे छोड़ेंगे, वो हम काम नहीं करते। हमारा ये मकसद होता है कि जो हम लोगों के लिए, लोगों की वेल्थ के लिए, उनके जेब में कैसे हम पैसे भर सकते हैं, उनको हम कैसे रोजगार दे सकते हैं, उनकी जो नौजवान है उनको कैसे नौकरियों में लगवा सकते हैं। बहुत सारे मुद्दे हैं, उसमें हम काम करते हैं और करते आ रहे हैं। और करते रहेंगे।
पंजाब की वोटरों की बात करें तो उनको बहुत ऑप्शन है, चाहे वो अकाली दल हो, बहुजन समाज पार्टी का अलायंस है अकाली दल से, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो, आम आदमी पार्टी हो। लोक इंसाफ पार्टी इस बार दूसरी बार चुनाव लड़ रही है, कैसे विश्वास किया जाए?
देखिए, हम दूसरी बार नहीं, हम चौथी बार लड़ रहे हैं इलेक्शन। पहले बैंस साहब ने लड़ी, फिर एम पी लड़ी पहली बार, फिर दूसरी बार भी एम पी लड़ी, अब तीसरी बार, चौथी बार हम
विधानसभा का आप दूसरी बार एज ए पार्टी लड़ रहे हो, आजाद लड़ रहे हैं वो, लेकिन एज ए पार्टी दूसरी बार लड़ रहे हो।
विधानसभा का विधान विधानसभा का हम दूसरी बार लड़ रहे हैं और लोगों को अगर हमारे पे विश्वास है, आज हमने देखा कि यहाँ पे दस हज़ार कुर्सी हमने लगाई थी और लोग इतने बढ़ गए कि हमें ये टेंट भी अपने खोलने पड़े, कुर्सियाँ लगानी पड़ी हैं। तो दूसरी बार इसलिए कह रहा हूँ, लुधियाने में तीन सवा तीन लाख वोट हमें एम पी में पड़ी है लोक इंसाफ पार्टी को पहली बार सवा तीन लाख। और दूसरी तरफ जो रवनीत सिंह बिट्टू थे उनको चार लाख वोट पड़ी, जो अकाली दल का कैंडिडेट था उनको तीन लाख, और स्थापित पार्टियां जो हैं उनको इतनी वोट पड़ी। और हमारी पार्टी कितनी पुरानी है, अभी पाँच छः साल हमारी पार्टी बने को हुए हैं और इतनी बड़ी गिनती में वोट डलनी ये साबित करता है कि लोग लोक इंसाफ पार्टी के प्रधान और लोग।